चलिए आज हम देखेंगे अजय सिंह रावत जी की पुस्तक से संबंधित टेस्ट सीरीज का भाग तीन। यहाँ भी हम देखेंगे पच्चीस महत्वपूर्ण प्रश्नों को। हम लगातार क्रमबद्धता से अजय सिंह रावत की पुस्तक से जुड़ी हुई प्रश्नों की श्रृंखला को देख रहे हैं। तो चलिए चलिए शुरू करते हैं अपना भाग तीन। हमारा कल का अंतिम प्रश्न था, रुद्रचंद ने अकबर की अधीनता कब स्वीकार की? तो चंद शासक रुद्रचंद ने कब स्वीकार किया कि वो अकबर की सत्ता के अंतर्गत शासन करेंगे? तो इसका सही आंसर है पंद्रह सौ सतासी में। अगला हमारा प्रश्न, मुगल बादशाह ने किस चंद को जमींदार नाम से संबोधित किया? तो मुगल बादशाह ने किस चंद को जमींदार कहा है या इसका जिक्र हमें इतिहास में मिला है? तो इसका सही आंसर है रुद्रचंद। देखिए, रुद्रचंद को अकबर ने जमींदार कहा है और ये प्रमाण हमको मिला है अकबरनामा से। अकबरनामा में जो रुद्रचंद का जिक्र है उसके साथ उसकी उपाधि लिखी है जो है जमींदार। अगला हमारा प्रश्न, अल्मोड़ा में मल्ला महल का निर्माण किसने किया? तो अल्मोड़ा में जो मल्ला महल है इसका निर्माण किया गया रुद्रचंद द्वारा, जबकि बालो कल्याण चंद ने अल्मोड़ा को अल्मोड़ा राजधानी लाए चंपावत से और यहाँ पर एक किला बनाया था, वो किला था नैल पोखर का किला, नैल पोखर का किला ये बनाया था बालो कल्याण चंद ने। ठीक है, हमारा अगला प्रश्न है, चौथानी ब्राह्मण मंडली किस चंद ने बनाई? तो जैसे गढ़वाल में अजय पाल ने एक बनाया था सरोला सभा, सरोला ब्राह्मणों की नियुक्ति की थी खाना बनाने के लिए, और इसी प्रकार चौथानी ब्राह्मणों की नियुक्ति की थी रुद्रचंद ने कुमाऊं में खाना बनाने हेतु। अगला हमारा प्रश्न, धर्म निर्णय ग्रंथ की रचना किसने की? तो यहाँ पर प्रश्न है, धर्म निर्णय जो ग्रंथ है उसकी रचना किसने की? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रुद्रचंद। रुद्रचंद ने कई सारी पुस्तकों को लिखा है, जिसमें से एक है धर्म निर्णय। अन्य अगर पुस्तकों को हम देखें तो एक है उषा रुद्र गोदया और अन्य पुस्तक है एक अया अयाति चरित्र और एक अन्य तीसरी पुस्तक भी है, वो यही है त्रैयिक धर्म निर्णय। अगला हमारा प्रश्न, ओले पड़ने पर थाली बजाकर सूचना देने वाले ब्राह्मण वर्ग की नियुक्ति किसने की? तो जब भी ओले पड़े उसकी सूचना देने के लिए थाली बजाकर जनता को बताने वाले ब्राह्मणों की नियुक्ति की थी रुद्रचंद ने। अगला हमारा प्रश्न, किस चंद के समय सीमाओं पर सीमा सूचक पत्थर लगे? तो कौन सा चंद ऐसा था जिसके समय चंद शासन की सीमाओं पर सीमा सूचक पत्थर लगाए गए? तो ये चंद थे लक्ष्मी चंद। मुनाकोट ताम्रपत्र में जो इनका जिक्र आया है वो आया है लक्ष्मण चंद्र के नाम से। किस चंद के समय राजधानी में बंदोबस्ती कार्यालय खोला गया? तो कौन सा चंद था जिसके समय राजधानी में बंदोबस्ती कार्यालय खोला गया? तो इसका सही आंसर है लक्ष्मी चंद। लक्ष्मी चंद ने मानसा पर सात बार आक्रमण किया था।
अगला हमारा प्रश्न, शाहजहाँ से मिलने वाला चंद कौन सा था? तो कौन सा चंद ऐसा था जो शाहजहाँ के दरबार में गया और शाहजहाँ से मिला? तो वो चंद थे बाज बहादुर चंद। देखिए, चंद शासक चंद शासक लगातार मुगलों से मिलते थे और इसका कारण था तराई भाबर की ज़मीन। तराई भाबर की ज़मीन पर जब भी कोई बाहरी आक्रमण करता, आक्रमण करके चंदों से छीन लेता था तो चंद उसे वापस प्राप्त करने के लिए मुगलों के पास जाते थे। अगला हमारा प्रश्न, थल में एक हथिया देवाल का निर्माण किस चंद द्वारा किया गया? तो किस चंद ने थल में एक हथिया देवाल मंदिर का निर्माण करवाया? तो इसका सही आंसर है बाज बहादुर चंद। जो ये एक हथिया देवाल मंदिर है, ये एलोरा के कैलाश मंदिर के समान है, अर्थात इसको एक ही पत्थर से काट कर बनाया गया है। एलोरा का जो कैलाश मंदिर है उसके समान ये मंदिर है और इसको एक ही पत्थर से काट कर तराशा कर तथा तराश कर बनाया गया है। इस मंदिर में पूजा नहीं होती है क्योंकि इसका द्वार पश्चिम की तरफ है और इसे अशुद्ध माना जाता है। अगला हमारा प्रश्न है, भारती चंद के पश्चात नेपाल पर आक्रमण कर राजधानी अजमेरगढ़ को विजित करने वाला चंद था। तो भारती चंद के पश्चात किसने नेपाल पर आक्रमण किया और उनकी राजधानी अजमेरगढ़ को विजित किया? तो ये बात हो रही है डोटी राज्य की। डोटी राज्य उस शासक के समय जिसने अजमेरगढ़ को अटैक किया उसके समय पूरे नेपाल में फैल चुका था। तो इसका सही आंसर है उद्योत चंद। उद्योत चंद ने डोटी राज्य की राजधानी अजमेरगढ़ को तक आक्रमण किया और उसे जीता था। अगला हमारा प्रश्न, दौरा किस स्थान हेतु प्रयुक्त शब्द था? तो इन चारों में से किस स्थान को दौरा नाम से भी संबोधित किया गया है? तो इसका सही आंसर है द्वाराहाट। द्वाराहाट को दौरा कहा गया है। टनकपुर का पुराना नाम हमको पता है क्रॉस्टिनगंज। अगला हमारा, डोटी राज्य की शीतकालीन राजधानी थी। तो इनमें से डोटी राज्य की शीतकालीन राजधानी कौन सी थी? तो इसका सही आंसर है जुराइल डिपाइल कोट, जबकि जो डोटी राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी थी अजमेरगढ़। अगला हमारा प्रश्न, हीरू देउबा किसका सेनापति था? जो हीरू देउबा था वो किसका सेनापति था? तो इसका सही आंसर है उद्योत चंद। और जो हीरू देउबा था ये मारा गया था डोटी अभियान पे, जब दूसरी बार डोटी अभियान किया था उद्योत चंद ने। अगला हमारा प्रश्न, त्रिपुरा सुंदरी और पार्वतीश्वर मंदिर का निर्माण किसने किया? तो कुमाऊं में त्रिपुरा सुंदरी और पार्वतीश्वर मंदिर इसका निर्माण किसने किया था? तो इसका सही आंसर है उद्योत चंद ने। उद्योत चंद ने अपनी विजयों के बाद कई सारी चीज़ें कुमाऊं में बनवाई थी। अगला प्रश्न, ज्ञानचंद ने बधानगढ़ को कब लूटा और नंदा देवी प्रतिमा को अल्मोड़ा लाया? तो ज्ञानचंद कब ज्ञानचंद ने कब बधानगढ़ को लूटा और वहां से नंदा देवी की प्रतिमा को अल्मोड़ा में स्थापित किया? तो इसका सही आंसर है सोलह सौ निन्यानवे। सोलह सौ निन्यानवे में ज्ञानचंद्र ने बधानगढ़ को लूटा। बधानगढ़ चमोली वाला हिस्सा। अगला हमारा प्रश्न, कुमाऊं का स्वर्ण काल किस चंद के काल को कहा जाता है? तो कुमाऊं का स्वर्ण काल जो कहा जाता है वो कहा जाता है इनमें से जगत चंद के काल को।
अगला हमारा प्रश्न, श्रीनगर को लूटने वाला चंद कौन सा था? तो किस चंद ने श्रीनगर को लूटा था? तो वैसे तो एक दूसरे के साम्राज्य में छोटी छोटी मोटी मुठभेड़ तो होती रहती थी, लेकिन राजधानी को लूटना एक बड़ी घटना थी। तो किस चंद ने श्रीनगर को लूटा? तो गढ़वाल की राजधानी को लूटने वाला चंद था जगत चंद, और ये इन्होंने लूटा था फतेह शाह के समय में। तब गढ़वाल के राजा थे फतेह शाह। अगला हमारा प्रश्न, जुए पर कर किस चंद ने लगवाया था? तो किस चंद ने अपने शासन में जुए पर कर लगवाया? तो इसका सही आंसर है जगत चंद। अगला हमारा प्रश्न, कुमाऊं का विक्रमादित्य बनने की चाह रखने वाला चंद कौन सा था? तो कौन सा चंद चाहता था कि वो कुमाऊं का विक्रमादित्य बने? तो इसका सही आंसर था देवी चंद। और वो ऐसा इसलिए चाहता था कि वो चारों ओर से चाटुकारों से घिरा हुआ था और उन्होंने उसे विक्रमादित्य बनने के सपने दिखाकर उससे काफ़ी धन ऐंठा था। अगला हमारा प्रश्न, कुमाऊं का मोहम्मद बिन तुगलक किस चंद को कहा जाता है? तो कुमाऊं का मोहम्मद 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 बिन तुगलक कहा जाता है देवी चंद को, जो सपना दिखता था विक्रमादित्य बनने का। अगला हमारा प्रश्न, चौमहला महल का निर्माण किस चंद ने करवाया? तो कुमाऊं में चौमहला महल का निर्माण करवाने वाला चंद था कल्याण चंद फोर। इसे नेपाल से लाकर गद्दी पर बैठाया गया था। इसे अनपढ़ राजा भी हम कहते हैं। अगला प्रश्न, किस चंद के समय अल्मोड़ा पर रुहेलों का अधिकार हुआ? तो चंदों की राजधानी अल्मोड़ा पर ही रुहेलों का अधिकार हुआ, वो किस चंद के समय हुआ? तो इसका सही आंसर है कल्याण चंद। और जब ऐसा हुआ तो इस, इसने मदद मांगी गढ़वाल के राजा से, और उस समय गढ़वाल के राजा थे प्रदीप शाह, और इन्होंने मदद की भी थी। अगला हमारा प्रश्न है, अशोक चल का गोपेश्वर त्रिशूल लेख किस तिथि का है? तो नेपाल से आए हुए आक्रमणकारी अशोक चल ने जब गोपेश्वर में त्रिशूल लेख स्थापित किया तो उसकी तिथि क्या है? तो इसका सही आंसर है ग्यारह सौ इक्यानवे। ये त्रिशूल लेख ग्यारह सौ इक्यानवे का है। अगला हमारा प्रश्न, खवास खां को शरण देने वाला चंद था। तो बाहर से आने वाला एक विद्रोही जिन्होंने, जिसने अपने राज्य में विद्रोही, विद्रोह किया था और वहाँ से भागकर उत्तराखंड आया, तो उसको किस चंद शासक ने शरण दी थी? तो इसका सही आंसर है माणिक चंद। माणिक चंद ने खवास खां को शरण दी थी। अगला हमारा प्रश्न और अंतिम प्रश्न, लखुली विराली किस चंद का उपनाम था? तो किस चंद को लखुली विराली को के नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर है लक्ष्मी चंद। और ऐसा इसलिए था क्योंकि एक और तो लक्ष्मी चंद लगातार गढ़वाल पर आक्रमण करते रहे, लेकिन दूसरी ओर मुगलों से हमेशा झुकते रहे, मुगलों के सामने हमेशा झुकते रहे, तो इसीलिए उन्हें लखुली बिराली या चालाक बिल्ली के नाम से जानते हैं। तो ये थे हमारे आज के प्रश्न।